पुलिस थाना ज्वाली के अधीन चलवाडा में गोली कांड होने का मामला उज्जागर हुआ है। राप्त जानकारी के अनुसार आशीश कुमार पुत्र अमर सिंग निवासी चलवाडा ने थाने में शिकायद दर्ज करवाई है। कि रोजानकी तरह आठ बजे को उनके बड़े भाई अजय कुमार सेर के लिए घर से निकले थी और उनकी माता करीबन साड़े गयरा बजे सोनी की तयारी कर रही थी कि उन्हें जोड से धमाके की आवाद सुनाई थी। अवाद सुनकर वह जैसे ही बाहर निकले तो उनके पडोसी सतीश कुमार पुत्र करतार सिंग उसके पास आए और बताया कि उसके पिता ने आपके भाई को गोली मार दी जिससे वह घायल अवस्था में पड़ा है। आशीश ने बताया कि वह अन्य लड़कों के सयोग से घायल भाई को सिविल अस्पिताल ज्वाली तक ले गया। वहाँ उसे टांडा रेफर कर दिया गया। आशीश कुमार ने कहा कि करतार सिंग ने मेरे भाई को जान से मानने की कोशिश की है जिस पर उसके खिलाब सक्त क कारवाई की जाए। सूचन मिलते ही पुलिस घटना स्थल पर पहुंच री और आगामी कारवाई शुरू कर दिया। डियस पी जवाली मनोज कुमार ने कहा कि पुलिस ने इस संबंद में धारा 307 वो आम डेक्ट के तैट मामना दर्श कर लिया है। लाइव टाइम्स टीवी के लिए जवाली से नेल चांगो के रेपोर्ट मौनसून के सुहाने मौसम में हिमाचल की पसंदिदा मारूती कारों पर आकर्शक ओफर चुनिये नई व्रिजा, डिजायर, स्विफ्ट, आल्टो या फिर वेगिनार, गोईल मोटर्स के जिला शिमला, सोलन, सिर्मौर और किनौर के हर कोने में सेल्स और स्थर्विस का आफ शाल नेटवर्क, आपके घरदवार पर सुविधाएं, मारूती सुजुकी की गाड़ियों की बुकिंग के लिए संपर करें, 93170-00-001772 पर शाथी इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हवते केवल लाइफ डाइम्स टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़रे अपना वीडियो 8219003 या 8219004